तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आप Axis Bank के इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसका जो लिंक है मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है ताकि आपको किसी प्रकार से परेशानी ना हो सके। अब यहाँ पर आपको Axis Bank के इस वेबसाइट पर एक थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिलेगा ऊपर की साइड में, आपको इस पर क्लिक कर देना है। एंड सिंपली यहाँ पर आपको फर्स्ट में पर्सनल के जस्ट नीचे यहाँ पर आपको एक एक्सप्लोर प्रोडक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से अब यहाँ पर आपको अकाउंट्स का एक जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से अब हम सेविंग अकाउंट माइनर के लिए ओपन करने वाले हैं, इसलिए आपको यहाँ पर सेविंग अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे अभी पेज रिलोड होता है एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको नीचे की साइड में स्लाइड करना है एंड यहाँ पर आपको एक फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर Axis Bank में काफ़ी ज़्यादा अकाउंट है, इसलिए मैं आपको सिंपली फिल्टर करके बता देता हूँ। यहाँ पर हम माइनर के लिए यानी कि किड्स के लिए अकाउंट ओपन करने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर आपको किड्स का एक बटन देखने को मिल जाता है। सिंपली आपको किड्स के बटन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं Axis Bank का जो किड्स वाला अकाउंट पर Axis Bank ने future star savings account का नाम दिया हुआ है। अब हम इस अकाउंट के कुछ बेनिफिट के बारे में बात करेंगे, एलिजिबिलिटी के बारे में बात करेंगे एंड क्या इस अकाउंट के हमको फीस एंड चार्जेस देखने को मिलते हैं। तीनों के बारे में बात कर लेने के बाद हम बात करेंगे कि कैसे इस अकाउंट को हम लोग ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसके features की बात कर ले तो इसमें हमको डेबिट कार्ड की फैसिलिटी मिल जाती है। जो डेबिट कार्ड होता है वो वीज़ा का प्लेटिनम डेबिट कार्ड होता है, जिससे कि हम यहाँ पर एटीएम से कैश विड्रॉ वन डे का इसका जो लिमिट है फिफ्टीन हंड्रेड यानी कि पंद्रह सौ रुपीज़ का है। और इससे हम डेली शॉपिंग यहाँ पर ऑनलाइन या फिर अपने कार्ड का यूज करके आप एक हज़ार रुपीज़ तक का डेली शॉपिंग कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट में आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा features देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको चेकबुक का भी फैसिलिटी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर मल्टी सिटी चेकबुक मिल जाता है एक साल में, जिससे कि आप चार ट्रांजेक्शन कर सकते हैं और दो लाख तक का यहाँ पर अर्लियर बताया जाता है। यहाँ पर आपको इस कार्ड में काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स एंड डिस्काउंट देखने को मिल जाते हैं जो यहाँ पर Axis Bank की ओर से दिया जाता है। एंड यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो भी Axis Bank की ओर से आपको एटीएम कार्ड यानी कि डेबिट कार्ड इशू किया जाएगा वो दस साल या फिर उससे अधिक अगर आपका एज है तभी आपको डेबिट कार्ड मिलेगा, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। अब चलिए हम बाकी के और features के बारे में देख लेते हैं और उसके बाद से मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इस अकाउंट को ओपन करते हैं। तो एक्सप्लोर मोर के बटन पर आपको क्लिक कर अच्छे से देख पाए, इसलिए यहाँ पर मैंने फ़ोन का रोटेशन ऑन कर लिया है। अब यहाँ पर हम चलिए इस अकाउंट के features को देख लेते हैं। ये जो अकाउंट है future star saving account है, इस अकाउंट के यहाँ पर ओवरव्यू दिया गया है जो मैंने आपको लगभग बता दिया। यहाँ पर देख सकते हैं वीज़ा प्लेटिनम डेबिट कार्ड के बारे में बताया जाता है, जिसका जो चार्ज है वो मिनिमल है, यानी कि कुछ आपको रुपये चार्ज भी इसका पे करना होता है, जो कि अगर आप अदर कार्ड लेते हैं तो उससे यहाँ पर इसका कम ही चार्ज होता है। इसमें आपको यहाँ पर पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर मिल जाता है। इसके यहाँ पर एक कंडीशन दी गई है कि जो भी आपका कार्ड है वो स्वाइप होना चाहिए लगभग सिक्स मंथ में, यानी कि एवरी सिक्स मंथ में उसका यूज हो जाना चाहिए। छः महीने में एक बार भी कम से कम आप यूज करेंगे तब यहाँ पर आपको पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर भी मिल जाता है। जो आपको डेबिट कार्ड मिलेगा ये पर्सनलाइज्ड स्पेशली माइनर के लिए डिजाइन किया हुआ रहेगा, जिसमें यहाँ पर बैंक की ओर से बताया जाता है कि उसमें आपका फ़ोटो भी रहने वाला है। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है Axis Bank का ये डेबिट कार्ड। उसके बाद से हम इसके अदर फीचर बेनिफिट की बात कर ले तो इसमें यहाँ पर आपको तीन से चार परसेंट का इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है, जो कि क्वार्टरली आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। यानी कि प्रत्येक तीन महीने के बाद आपका जो भी अकाउंट का बैलेंस होगा उसमें यहाँ पर आपका इंटरेस्ट या फिर यानी कि जो ब्याज है वो ऐड कर दिया जाता है, जिसको हम लोग क्रेडिट भी बोलते हैं। एंड यहाँ पर Axis Bank की ओर से दो कंडीशन दी गई है। ये जो अकाउंट है दो टाइप से यूज होगा। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर अगर आपकी एज 10 साल या फिर उससे अधिक है और 18 साल से कम है, तब यहाँ पर आपका जो अकाउंट ओपन होगा Axis Bank में फ्यूचर स्टार सेविंग अकाउंट, इसका यूज आप पर्सनलाइज अपने तरीके से कर पाएंगे। एक जो आपका नॉर्मल सेविंग अकाउंट होता है उसी तरह यहाँ पर जो माइनर पर्सन होंगे, माइनर कैंडिडेट होंगे, उसका यूज कर पाएंगे। लेकिन अगर आपकी एज 9 साल या फिर उससे कम है, यानी कि 10 साल से कम है, बिलो है, तब यहाँ पर आपका जो अकाउंट है गार्जियन के थ्रू अपॉइंट होकर के ओपन होगा, यानी कि अपॉइंट होकर के ओपन होगा और इसका यूज गार्जियन कर पाएंगे। माइनर भी पर्सनलाइज अपने तरीके से यूज नहीं कर सकते, लेकिन अकाउंट माइनर के ही नाम पर रहेगा। तो इसको आप जरूर से ध्यान में रखिएगा, आपकी एज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको इस अकाउंट किस तरह यूज करना है। उसके बाद से अब हम इस अकाउंट की एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। ये हो गई इस अकाउंट की फीचर बेनिफिट जो मैंने आपको अच्छी तरीके से बता दिया कि क्या क्या हमको इस अकाउंट में फैसिलिटी फीचर देखने को मिल जाता है। अब हम चलिए एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं।
तो
यहाँ पर सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल एलिजिबिलिटी में बताया जाता है कि जो भी आपका बच्चा है या फिर जो आप अगर खुद के माइनर पर्सन है तो आपकी जो एज होनी चाहिए अठारह साल से कम की होनी चाहिए। अब यहाँ पर हम डॉक्यूमेंटेशन की बात कर ले कि क्या क्या हमको डॉक्यूमेंट लेंगे इस यहाँ पर Axis Bank में फ्यूचर स्टार सेविंग अकाउंट को ओपन करने के लिए। तो यहाँ पर आपका दो लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा, जो कि कलरफुल फोटो होना चाहिए। यानी कि यहाँ पर आपको दो पासपोर्ट साइज फोटो की जरूरत पड़ेगी, जो कि आप यहाँ पर जरूरत उसका पड़ता है अकाउंट ओपन करने के लिए। उसके बाद से यहाँ पर proof of date of birth है, यहाँ पर आपको जरूरत पड़ेगी, यानी कि डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ लगेगा। अब यहाँ पर आप आधार कार्ड का इसमें यूज कर सकते हैं या फिर बर्थ सर्टिफिकेट जो चिल्ड्रन का बनवाया जाता है आप उसका भी यूज यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पर address and identity proof document लगेगा। इसमें भी यहाँ पर आप चाहें तो आधार कार्ड या फिर गार्जियन का कोई डॉक्यूमेंट यूज कर सकते हैं।
तो यहाँ पर
इन्हीं तीन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है आपको अकाउंट ओपन करने के लिए। एंड यहाँ पर इसी के बारे में जानकारी भी दी जाती है वेबसाइट पर। तो इन सारे डॉक्यूमेंट को आपको रखना पड़ेगा, तभी यहाँ पर आपका अकाउंट ओपन होगा। अब हम इस अकाउंट की फीस एंड चार्जेस की बात कर लेते हैं कि हमको क्या क्या इसमें फीस एंड चार्जेस देखने को मिल जाता है, कितना हमको डेबिट कार्ड का चार्ज लगेगा, कितना इस अकाउंट में हमको बैलेंस मेंटेन करके चलना पड़ेगा, सभी के बारे में चलिए मैं आपको बता देता हूँ।
तो अब यहाँ
पर मैंने फीस एंड चार्जेस की सारी लिस्ट ओपन कर ली है इस अकाउंट की। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आप अकाउंट को ओपन करते हैं, इस अकाउंट को ओपन करते हैं तब यहाँ पर आपको इस अकाउंट को ओपन करते हैं तो इसमें आपको इनिशियल फंडिंग यहाँ पर तीन हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ रुपीज़ तक का करना पड़ेगा। आप किस जगह पर रहते हैं ये डिपेंड करता है आपकी इनिशियल फंडिंग पर। या जैसे कि अगर आप यहाँ पर मेट्रो सिटी या फिर अर्बन सिटी में रहते हैं तब यहाँ पर आपको तीन हज़ार रुपीज़ इनिशियल डिपॉजिट करना पड़ेगा, यानी कि अकाउंट ओपन करते टाइम ही आपको तीन हज़ार रुपीज़ डिपॉजिट करने पड़ेंगे। अगर आप रूरल एरिया यानी कि किसी गांव वाले क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तब यहाँ पर आपको पंद्रह सौ रुपये यानी कि फिफ्टीन हंड्रेड रुपये इनिशियल फंडिंग करना पड़ेगा। हम इसके मंथली एवरेज बैलेंस की बात कर ले उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Axis Bank एक प्राइवेट सेक्टर का बैंक है एंड ज़्यादातर जो प्राइवेट सेक्टर के बैंक होते हैं इसमें यहाँ पर आपको बैलेंस मेंटेन करके चलना पड़ता है, तो ये आप जीरो बैलेंस लेकर नहीं चलेगा। ये जो Minor Account है इसमें भी यहाँ पर आपको कुछ बैलेंस मेंटेन करना है, जो कि अदर अकाउंट से इसमें आपको कम बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है। ये आपको फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। अगर आप यहाँ पर मेट्रो सिटी या फिर अर्बन एरिया से बिलोंग करते हैं, फिर सेमी अर्बन एरिया से बिलोंग करते हैं, तब यहाँ पर आपको इस अकाउंट में पच्चीस सौ रुपये मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर मैं आपको मेंटेन करने के लिए इस बता रहा हूँ, यानी कि आपके अकाउंट में मिनिमम जो अमाउंट होना चाहिए वो पच्चीस सौ रुपीज़ होना चाहिए। पच्चीस सौ से आप ज़्यादा रखेंगे उसको आप विड्रॉ कर दीजिएगा, लेकिन पच्चीस सौ मिनिमम रखिएगा, उससे कम नहीं रखिएगा, नहीं तो यहाँ पर बैंक कोई ना कोई इस पर चार्ज लगा देता है। उसके बाद से अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं तब यहाँ पर आपको वन थाउजेंड रुपीज़ यानी कि एक हज़ार रुपीज़ इसमें मिनिमम रखना है, यानी कि मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करके चलना है। और यहाँ पर इसके बारे में लाइन बाय लाइन देखिए बता दिया जाता है। अगर आप मंथली एवरेज बैलेंस यहाँ पर मेट्रो सिटी से रहते हैं तो यहाँ पर आपको पच्चीस सौ रुपये मेंटेन करने की ज़रूरत है। इसी के बारे में यहाँ पर नीचे की साइड में जानकारी दी जाती है। यहाँ पर मैं आपको इसके मेन हाईलाइट फीचर के बारे में बता देता हूँ। जैसे कि इसमें आपको जो प्राइमरी कार्ड मिलता है वीज़ा का क्लासिक मिलता है, जो आपको डेबिट कार्ड मिलता है इसकी जो इंश्योरेंस फ़ी है दो सौ रुपीज़ है। एंड यहाँ पर हम इसकी एनुअल फीस की बात कर ले, मेट्रो सिटी, अर्बन एरिया या फिर सेमी अर्बन वाले एरिया से बिलोंग करते हैं तब यहाँ पर आपको इस कार्ड के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ पे करना है, यानी कि एक सौ पचास रुपीज़ यहाँ पर पे करना है।
तो अगर आप
अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं तब यहाँ पर आपको वन हंड्रेड रुपीज़ इस कार्ड के लिए पे करना है, यानी कि जो आपको डेबिट कार्ड मिलेगा Axis Bank की ओर से इस Minor Account पर, इसका यही यहाँ पर चार्ज है जो कि एनुअली यहाँ पर आपके अकाउंट से डेबिट कर लिए जाएंगे, यानी कि काट लिए जाएंगे। यहाँ पर इन्हीं सब के बारे में जानकारी दी जाती है। तो यहाँ पर मैंने आपको चार्ज बता दिया है इनिशियल फंडिंग और मंथली एवरेज बैलेंस के बारे में और डेबिट कार्ड की एनुअल फीस के बारे में, जो कि यहीं सारा कुछ लगता है। यहाँ पर अगर आप इस अकाउंट को अगर बाद में बाई चांस अगर क्लोज करवाते हैं, यानी कि जो Minor Account है अभी आपका माइनर के लिए ओपन हो रहा है, बाद में अगर आपको इस अकाउंट को क्लोज करवाना है तब यहाँ पर आपको क्लोज करवाने के लिए पाँच सौ रुपये की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि पाँच सौ रुपये आप जमा कर देंगे, उसी के बाद से आपका अकाउंट को क्लोज किया जाता है। अब हम चेकबुक की बात कर ले तो इस अकाउंट में हमको चेकबुक की भी फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। इसमें यहाँ पर आपको one multi city chequebook provide किया जाता है Axis Bank की ओर से, जो कि फ्री होता है पर ईयर। एंड जिसमें यहाँ पर जो आपको Axis Bank की ओर से प्रोवाइड किया जाता है चेकबुक, इसमें बीस स्लिप्स होते हैं। अगर आप एक पन्ना लेते हैं बाद में, यानी कि एक पन्ना भी लेते हैं तो उसका यहाँ पर एक पन्ना का जो प्राइस है वो अढ़ाई रुपये है, टू पॉइंट फाइव रुपीज़ है। तो इसके बारे में जानकारी दी जाती है। अब ये हो गई इसकी फीस एंड चार्जेज। एंड यहाँ पर मैंने आपको एलिजिबिलिटी भी बता दी और इसके फीचर बेनिफिट भी बता दिए।
अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि Axis Bank में जो हमारा माइनर यानी कि फ्यूचर स्टार सेविंग अकाउंट है ये कैसे ओपन होता है, यानी कि इसको ओपन करने का प्रोसेस क्या है। यहाँ पर Axis Bank की ओर से इसको दो तीन टाइप में रखा गया है। यहाँ पर आप दो तीन टाइप में से किसी भी टाइप का यूज करके आप Axis Bank के इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। सबसे पहला टाइप है कि आपके जो भी नियर बाय घर से नज़दीक आपका जो भी ब्रांच पड़ता है आप उस ब्रांच में जाएंगे। मैंने जो जो डॉक्यूमेंट बताए वो डॉक्यूमेंट साथ में लेकर जाएंगे एंड माइनर कैंडिडेट भी रहेंगे। उसके बाद से आप ब्रांच में जाकर के एंड आप अपने अकाउंट को ओपन करा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सेकंड ऑप्शन के लिए बताऊं तो आप इस अकाउंट के लिए ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं, जो मैं आपको भी प्रोसेस बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले यहाँ पर आप जहाँ पर भी रहते हैं वो एक मेट्रो सिटी होना चाहिए। अगर आप मेट्रो सिटी से बिलोंग करते हैं फिर इसके यहाँ पर सेल्स डिपार्टमेंट के जो भी यहाँ पर एजेंट होंगे वो आपके घर पर आएंगे, आपके अकाउंट को ओपन करेंगे। उसके बाद से जो वेलकम किट है टेन टू फिफ्टीन डेज के अंदर आपके घर पर बाई पोस्ट डिलीवर या फिर कुरियर के थ्रू आ जाएगा आपका वेलकम किट।
यहाँ पर जो भी।
तो यहाँ पर आप अगर मेट्रो सिटी से बिलोंग करते हैं फिर आप ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिएगा, जो मैं आपको भी प्रोसेस बताने वाला हूँ। या अदरवाइज यहाँ पर आप ब्रांच में भी जा सकते हैं एंड वहाँ पर भी आप अपने अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। मैंने इसके सभी features, एलिजिबिलिटी क्या क्या है एंड फीस एंड चार्जेस भी बता दिए हैं। अब यहाँ पर आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए गेट ए कॉल बैक का एक बटन देखने को मिलेगा, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। बहुत ही ईजी प्रोसेस होता है, आप इसको ईजिली कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको फिर भी बताता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर के साइड में इसके बारे में जानकारी दी जाती है, मैं जो मैंने आपको अभी जानकारी बताया। उसके बाद से अब यहाँ पर अकाउंट को यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले यहाँ पर जो भी माइनर कैंडिडेट है उनके नेम को यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद से जो भी आप ईमेल आईडी बैंक अकाउंट के साथ लिंक कराना चाहते हैं उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर आप फिल कीजिएगा and same as it is उसी तरह मोबाइल नंबर को भी, जो इस मोबाइल नंबर को आप बैंक अकाउंट के साथ लिंक करना चाहते हैं फ्यूचर स्टार सेविंग अकाउंट के साथ, उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर आप फिल करेंगे। उसके बाद से यहाँ पर आप स्टेट के बटन पर क्लिक करके आप जिस भी स्टेट में रहते होंगे यहाँ पर आप अपने स्टेट को सिलेक्ट कर देंगे। यहाँ पर सभी स्टेट आ जाते हैं बिकॉज यहाँ पर Axis Bank जो है वो सभी स्टेट में अवेलेबल है इंडिया के। उसके बाद से यहाँ पर आप सिटी के बटन पर क्लिक करेंगे, आप जिस भी सिटी से बिलोंग करते होंगे यहाँ पर आप अपने सिटी को सिलेक्ट कर देंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं अपने सिटी को सिलेक्ट कर दिया हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद से अब यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड देखने को मिल जाता है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करना है। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं एक टिक आउट कराया जाता है Axis Bank की ओर से, इस पर यहाँ पर सिंपली टिक कर देना है। इस टिक आउट में यहाँ पर बताया जाता है कि eight A M to nine P M के बीच में आपको यहाँ पर Axis Bank के एग्जीक्यूटिव कॉल करेंगी एंड यहाँ पर आपसे कुछ डिटेल लेंगी, जिसके बारे में आपको अभी आगे बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं डिटेल फिल करके अभी डायरेक्ट सबमिट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सबमिट कर दिया है। अब यहाँ पर बताया जाता है कि सेविंग अकाउंट के बारे में एंड यहाँ पर बताया जाता है कि thank you for submitting और concern with us, we will back to you shortly. अब यहाँ पर बताया जाता है इसी के बारे में कि आपने यहाँ पर अब अप्लाई कर दिया है, अब आपसे जल्द ही कॉन्टैक्ट करेंगे। अब यहाँ पर जो टिक आउट में लिखा गया था उसका मीनिंग मैं आपको बता देता हूँ, यानी कि जो भी यहाँ पर Axis Bank के सेल्स डिपार्टमेंट होंगे वो आपको सुबह के आठ ए एम से लेकर के रात को नौ पी एम के बीच में कॉल करेंगे। उस दौरान यहाँ पर आपकी एड्रेस को वेरीफाई की जाएगी, यानी कि एड्रेस पूछेंगे। अगर वो एड्रेस मेट्रो सिटी या फिर अर्बन या सेमी अर्बन वाले एरिया से बिलोंग करता है तब वो आपके घर पर डायरेक्ट आएंगे, अकाउंट को ओपन करेंगे एंड वेलकम किट आपके घर पर दस से पंद्रह दिनों के बाद आ जाएगा। अगर वो एड्रेस वेरीफाई नहीं हो पाता है, यानी कि वह वो एड्रेस जो है मेट्रो सिटी या फिर सेमी अर्बन अर्बन वाला नहीं है, तब यहाँ पर बताया जाएगा उनकी ओर से कि आपको ब्रांच में जाना पड़ेगा अकाउंट ओपन करने के लिए। आप उनसे चाहें तो अगर आपका कोई क्यूरी क्वेश्चन है उससे भी पूछ सकते हैं, या फिर अगर आपका कोई भी अभी भी क्यूरी क्वेश्चन बाकी रह गया हो इस अकाउंट से रिलेटेड, यानी कि Axis Bank इस minor account future star saving account से रिलेटेड, तो आप मुझे चाहें तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको सभी के बारे में अच्छे तरीके से जानकारी बता दी है एंड टाइम स्टैम्प भी लगा दिया है। आपको जो भी पार्ट अच्छा लगा हो आप चाहें तो उसको फिर से देख सकते हैं।
तो।
आई होप आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। इस चैनल पर आपको बैंकिंग एंड फाइनेंस से संबंधित वीडियो देखने को मिल जाता है, तो आपको अभी स्क्रीन पर और हमारे चैनल की वीडियो देखने को मिल रही होगी, तो अदर वीडियो को भी हमारे चैनल तो चेकआउट कर सकते हैं। थैंक.